एक कप सूजी से हम आज बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्वादिष्ट और क्रिस्पी नाश्ता, जिसे बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे और श्यान भी बहुत पसंद करेंगे। और देखिए कितना ही डिजाइनदार और मस्त बनकर तैयार हुआ है, जिसे देखकर भी लोग खाने का आनंद ले सकते हैं। जो देखने में ही इतना अच्छा है तो खाने में कितना अच्छा लगेगा और हेल्दी बनकर तैयार होगा। ये सरसों के तेल में भी या रिफाइंड में भी आप बना सकते हैं। आप अपने बच्चे को इसे लंच पैक कर सकते हैं, ऑफ़िस में भी दे सकते हैं। देखने में ही बहुत मज़ेदार और स्वादिष्ट है और हेल्दी भी है। एक बार इस तरह से बनाइए। तो चलिए इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कटोरी सूजी लेंगे, जो 100 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा है, और उसके लिए हम एक कढ़ाई गरम करेंगे। तो यहाँ पर देखिए कढ़ाई में पानी जा चुका है और उसमें जा रहा है मेरा स्वाद अनुसार नमक, जिससे कि मेरी रेसिपी स्वादिष्ट और टेस्टी लगे। और उसके बनाने के लिए पहले पानी में नमक और थोड़ा सा तेल या रिफाइंड हम डालेंगे, जिससे कि ये मेरी रेसिपी स्वादिष्ट और खस्ता बने। तो इसके लिए मैं सवा सौ ग्राम सूजी ली हूँ और सवा सौ ग्राम सूजी के लिए मैं यहाँ पर तीन सौ ग्राम पानी ले ले रही हूँ। सूजी क्या होता है ना कि पानी ज़्यादा ऑब्जर्व करता है। तो यहाँ पर मेरा पानी खौल चुका है और इस पानी में हम धीरे धीरे करते हुए सूजी को डालेंगे, नहीं तो लम्स पड़ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए चलाते हुए मैं धीरे धीरे सूजी को डालते जा रही हूँ और चलाते जा रही हूँ। बहुत जल्दी ही ये गांठ पड़ जाता है। तो इसको मीडियम आंच पर ही चलाइएगा और धीरे धीरे चलाते रहिएगा, जिससे कि ये गांठ ना पड़े और अच्छी तरह से पक भी जाए। और ये सूजी थोड़ा ज़्यादा ही फैलकर हो जाता है, तो इसका रेसिपी बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर देखिए धीरे धीरे हम करके सूजी को पका लिए हैं और यहाँ पर हम सूजी को छोड़ दे रहे हैं। जब तक छोड़ेंगे कि थोड़ा ठंडा ना हो जाए। और यहाँ पर हम कढ़ाई बैठा लिए हैं और इसमें जा रहा है मेरा सरसों तेल और इसमें हम डालेंगे जीरा। जीरा के बाद में हम प्याज और इसमें है मेरा आदि लहसुन और हरा मिर्च का पेस्ट। और भी आप चाहिए तो कुछ भी सब्ज़ी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम स्वाद के लिए मटर डाल रहे हैं, हरा मटर, इससे कि ज़्यादा टेस्टी बने। तो यहाँ पर मटर को हम डालकर और थोड़ा सा मीडियम आंच पर पकाएंगे कि जिससे मटर भी मेरा पक जाए। तो इसमें हम डालेंगे नमक और हल्दी। नमक और हल्दी डालकर और थोड़ा सा मीडियम आंच पर इस मटर को हम पका लेंगे।
दोस्तों, आप लोग से मैं यही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप लोग मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और पहले से ही मेरे चैनल पर आप लोग जुड़े हुए हैं तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल और वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत ही रेसिपी अच्छी अच्छी हम लाकर आपको देते रहेंगे। तो देखिए यहाँ पर मेरा आलू डालकर ये मसाला भुन जा रहा है और इसमें हम हल्दी नमक डाले हैं और मंगरेल जवाइन डाले हैं और इसमें धनिया का पत्ता डाले हैं और डालकर हम इसको अच्छी तरह से भूंज लेंगे, जिससे कि ये स्वादिष्ट और अच्छा बनकर तैयार हो। तो यहाँ पर देखिए सारे सामान डालकर मेरा भुंजा ही चुका है। तो यहाँ पर मेरा जो सूजी था वो ठंडा हो चुका है। हम इसको अच्छी तरह से मैश कर लेंगे, जिससे कि मेरा रेसिपी अच्छा बनकर तैयार हो। जिस तरह से हम आटा को लगाते हैं, उसी तरह से सूजी को भी अच्छी तरह से मैश करके लगा लेना है। तो यहाँ पर देखिए मेरा सूजी लग चुका है आटा की तरह। अब इसको हम यहीं पर रख कर और हाथ साफ करके इसका हम बेस तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम हाथ में सरसों का तेल लगा ले रहे हैं और यहाँ पर देखिए मेरा ज़्यादा बड़ा नहीं, ज़्यादा छोटा, मीडियम साइज़ के ही लोई लीजिएगा और लोई लेते हुए दोनों हाथों के सहायता से इसको दबाते हुए बड़ा कर लीजिएगा और इसमें डालिएगा अपना जो स्टफिंग बनाए हुए हैं आलू का चोखा और दोनों हाथों के सहारा से ही इसको इस तरह से बंद कीजिएगा क्योंकि ये सूजी है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हम बनाए हैं लोई और लोई को हम चार गो बनाकर आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर मेरा चार लोई बनकर तैयार हो गया है और हम इसमें बनाएंगे डिजाइन। तो यहाँ पर इतना सुंदर डिजाइन बनेगा कि आपको देखकर ही मन कर देगा कि कब इसको हम बनाकर जल्दी खाएं। तो दोस्तों क्या होता है ना कि जो मतलब खाने वाला सामान होता है या रेसिपी होता है तो उसको हम देखकर ही अच्छा लगता है कि कब इसको खा ले। कभी-कभी क्या होता है ना कि हम खाना बनाते हैं तो लगता है कि वक्त देखने में ही अच्छा नहीं लग रहा है, इसको खाने में कैसा लगेगा। और जो देखने में ही बहुत अच्छा लगता है तो उसको खाने में मन करता है कि कब इसको खा लें। और इस तरह से जब बच्चा आपको देखेगा और दूसरा मेहमान भी आएगा और इस तरह से बनाकर आप दीजिएगा तो कही, कहेगा कि कितना अच्छा डिज़ाइन वाला रेसिपी ये जानती है, कितना अच्छा बनाकर मतलब दी है, खिलाई है। तो आपका तारीफ़ भी करेगा और खाने में भी उसको अच्छा लगेगा। तो इस तरह से आप भी बनाकर खाइए और हर तरह का खाना बनाकर खाना चाहिए दोस्तों। एक तरह का खाना बनाकर खाते हुए मन ऊब जाता है। तो हर तरह का खाना बनाइए और खाइए। देखिए चीज़ एक ही होता है, उसको बनाने का तरीका अलग-अलग होता है।
तो यहाँ पर मेरा सरसों का तेल कढ़ाई में जा चुका है और गर्म हो चुका है। उसमें हम डालेंगे जो अपना बेस तैयार किए हैं। दोस्तों, इसको बनाना डिफ़िकल्ट नहीं है। हम एक आईब्रो बनाने वाला चिमटा लिए थे और उसी के सहारे से इसको हम डिज़ाइन किए हैं। बहुत ही आसान है। एक बार दो बार आप देख लीजिएगा तो बना लीजिएगा और अपना मन चाहा आप शेप इस पर दे सकते हैं। जैसे स्माइली हो गया बच्चों का, जो स्माइली होता है ना, बॉल पर डिज़ाइन, वैसा भी दे सकते हैं। बहुत सारा डिज़ाइन दे सकते हैं जिससे कि बच्चा आनंद लेकर खा सके और फुल इंजॉय कर सके और अपना टिफिन बॉक्स भी फिनिश कर सके। और सारे जब लंच चट कर जाएगा तो बोलेगा बच्चा कि हाँ मामी इसी तरह से आप भी बना दीजिए। तो इस तरह से एक बार बना कर खाइए। तो यहाँ पर हम सरसों के तेल में छान रहे हैं और देखिए सरसों के तेल जब गर्म हो जाए तो डालिएगा, तो उसको उसी समय पलटिएगा मत, डालकर दो मिनट इसको नीचे से सेकने दीजिएगा क्योंकि टूट जाता है। तो यहाँ पर ये धीरे धीरे सेकिएगा तो बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। चावल और सूजी का जानती हैं आप लोग रेसिपी की कितना क्रिस्पी होता है। और ये खाने में बहुत ही लग रहा था कि जैसे ऊपर से खस्ता है और नीचे से यहाँ समोसा जैसा लग रहा था। तो हम इसको उलटते पलटते हुए चारों तरफ़ से मीडियम आंच पर पका लिए हैं। देखिए कितना अच्छा मेरा कलर आया है। तो इस तरह भी आप भी बनाकर मेहमानों को सर्व कीजिए और अपने फैमिली में इंजॉय कीजिए, बच्चे को लंच दीजिए, ऑफ़िस में भेजिए। इस तरह से आप बनाकर खाइए। और और भी आपको किसी तरह की रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल पर कमेंट कीजिए वीडियो में, हम आप लोग को उस तरह से रेसिपी बनाकर दिखाएंगे। तो इस तरह से आप भी बनाकर खाइए, ठंडी का आनंद लीजिए, अपने परिवार में मिल कर रहिए। और मेरे वीडियो को देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।